तो इस वीडियो में जो हम अफ्रीका कप ऑफ नेशंस का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा सेनेगल वर्सेस गिनी के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल कैमरून। शाम को 6:30 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें सेनेगल, ये इस season one of the favourites है इस अफ्रीका कप ऑफ नेशंस यानी कि एफकॉन टाइटल जीतने की। अगर आप इनकी फीफा रैंकिंग देखेंगे तो ट्वेंटियथ फीफा रैंकिंग है इनकी, जो कि मेरे अकॉर्डिंग तो अफ्रीका में जितनी भी कंट्रीज हैं वहाँ सबसे बेस्ट फीफा रैंकिंग इनकी ही है। गिनी अच्छी साइड है, फीफा रैंकिंग इनकी 81 है, ठीक ठाक है, और इनके कुछ प्लेयर्स कुछ कुछ बड़ी लीग्स में खेलते हैं। फिलहाल के लिए अगर मैं आपको ये वाला ग्रुप दिखाता हूँ जिसमें गिनी और सेनेगल है, इसके अलावा इस ग्रुप में मालावी और जिम्बाब्वे है, और गिनी और सेनेगल दोनों अपना पहला पहला मैच जीती है। I think ये दोनों ही टॉप टू की बैटल मतलब टॉप टू की रेस में रहेंगी इस ग्रुप में, और I think Senegal first, Guinea second finish कर सकती है, देन थर्ड मेरे अकॉर्डिंग जिम्बाब्वे और फोर्थ लास्ट मालावी रहेगी। फिलहाल के लिए आज का मैच इंपॉर्टेंट होने वाला है। वैसे तो यहाँ पे फेवरेट्स होने वाली है सेनेगल, लेकिन अगर आज गिनी एक सरप्राइज लॉस विक्ट्री प्रोड्यूस करती है सेनेगल के अगेंस्ट, तो उनका टॉप ऑफ द टेबल में बने रहने का यहाँ पे जो है चांस और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। फिलहाल मैं आपको पहला मैच दिखाऊं, गिनी ने अपना पहला मैच वन नील नैरो मार्जिन से मालावी से जीता और सेनेगल ने भी अपना पहला match one nil narrow margin से जिम्बाब्वे से जीता। ऑल्दो सेनेगल को इस मैच में ज़्यादा अच्छा करना चाहिए था, बट इस मैच में उन्हें बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं किया। बहुत नैरो मार्जिन से डाइंग मिनट में माने की पेनल्टी ने इनको जितवा दिया, नहीं तो ये मैच एक गोललेस ड्रॉ की तरफ जा रहा था। मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में यहाँ पे सेनेगल से हम एक्सपेक्ट करेंगे कि उनके परफॉर्मेंसेस में सुधार हो। फिलहाल अभी तक आपको एक पैटर्न नोटिस हुआ होगा अफ्रीकन कप ऑफ नेशंस में कि मैचेस मोस्टली लो स्कोरिंग जा रहे हैं, और मेरे अकॉर्डिंग ये मैच भी एक और लो स्कोरिंग मैच हो सकता है, बिकॉज डिफेंसिव वाइज ये दोनों टीम अच्छी है, अटैकिंग वाइज भी अच्छी है, लेकिन यहाँ पे हमने जितना देखा एफकॉन में उतना ज़्यादा अटैक्स टीम नहीं कर रही है, उतनी क्रिएटिविटी में थोड़ी लैगिंग दिख रही है, जिस वजह से मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे अगर सेनेगल जीतती भी है तो एक नैरो वन नील या टू वन टाइप की स्कोर लाइन से जीत सकती है। फिलहाल मैंने आपको बता दिया स्मॉल लीग में मैं सेनेगल को ही फेवर करके अपनी टीम बनाऊंगा, और अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं उसमें कुछ कॉम्बिनेशन सेनेगल, कुछ कॉम्बिनेशन गिनी और जीरो जीरो वन वन वाले जो जरूर या वन नील इधर साइड वाले जरूर कॉम्बिनेशन ले आना ग्रैंड लीग में। फिलहाल स्मॉल लीग में मैं सेनेगल को ही फेवरेट करके अपनी टीम बनाने वाला हूँ, जो कि इस एफकॉन जीतने की भी वन ऑफ द फेवरेट है, और जो लास्ट एफकॉन हुआ था उसमें भी फाइनल तक सेनेगल पहुंचा था। फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं।
फोर्टी फोर हंड्रेड या फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले सेनेगल की बात करते हैं। तो सेनेगल यहाँ पे फेवरेट होगी। मैं स्मॉल लीग में इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करूंगा यानी कि सेवन, और अपोनेंट गिनी के पिक करूंगा सिर्फ फोर प्लेयर। अब सेनेगल का स्ट्रगल करने का एक और बड़ा रीजन ये है ना, इनके पाँच या छः फर्स्ट टीम के प्लेयर्स पिछले मैच में भी अनअवेलेबल थे, इस मैच में भी अनअवेलेबल होने वाले हैं। एडवर्ड मेंडी जो वर्ल्ड के one of the top goalkeeper में आते हैं, चेल्सी के गोलकीपर है, ये बाहर है। इस्माइल सार वॉटफोर्ड के प्लेयर बाहर है, कुलीबली नेपोली ये बाहर है, सिस मेंडी ये सभी बाहर होने वाले हैं, डियाटा ये सभी जो प्लेयर्स के नाम यहाँ पे दिख रहे हैं। तो फिलहाल इनकी इलेवन देखते हैं। डियांग उनके होंगे इनके गोलकीपर, चार इनके डिफेंडर हैं एम्बाए, डियालो, सीसे और बालाटोरी। इसके अलावा बुएनोसार और कोयाटे, ये छह के छह प्लेयर आपको Dream11 में डिफेंस सेक्शन में मिलेंगे। अब जो सार है ना, वैसे राइट बैक है, लेकिन यहाँ पे प्लेयर्स की कमी की वजह से देखिए छः या सात प्लेयर तो कोविड या इंजरी के कारण बाहर है, इस वजह से इनको मेक शिफ्ट राइट मिडफील्डर खेलना पड़ रहा है, यानी कि थोड़ा एडवांस पोजीशन में खेल रहे हैं। फिलहाल किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं सेनेगल को करूंगा। और आपने अभी तक एफकॉन का पैटर्न देख लिया, मोस्टली मैचेस लो स्कोरिंग होने हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग आपको मैक्सिमम डिफेंडर सेनेगल के ही पिक करने चाहिए। इन छह में हम ज़्यादा से ज़्यादा पांच पिक कर सकते हैं, बिकॉज पांच ही का स्पॉट होता है Dream11 में। मैं आपको सजेस्ट करूंगा मिनिमम चार सेनेगल के डिफेंडर आप हंड्रेड परसेंट पिक कीजिए। आप पांच के पांच भी पिक कर सकते हैं, ये भी आप कर सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे अच्छे चांसेस है लो स्कोरिंग वन नील टाइप की विक्ट्री सेनेगल की हो जाए। अभी के लिए इनके डिफेंस में जो मेरी टॉप फोर चॉइस रहने वाले हैं, नंबर वन चॉइस मेरी रहेंगे डियालो, जो पेरिस सेंट जर्मेन यानी कि पीएसजी के सेंटर बैक हैं, डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, टैकलिंग इंटरसेप्शन करते हैं, पासेस करते हैं और हेडर्स में भी अच्छे हैं। सेकंड चॉइस मेरी सीसे एंड थर्ड चॉइस मेरी कोयाटे रहेंगे। ये दोनों सीसे और कोयाटे हेडर्स में बहुत अच्छे हैं और दोनों डिफेंडिंग भी अच्छी कर रहे हैं। और पिछला मैच जो मैंने देखा ना अभी सेनेगल का, उसमें मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा था, सेनेगल को कॉर्नर्स वगैरह बहुत ज़्यादा मिल रहे थे, तो कॉर्नर जब मिलते हैं, सेट पीसेस मिलते हैं, तो जो सेंटर बैक होते हैं कभी भी हेडेड गोल उसमें लगा सकते हैं। और ये तीनों जाइंट सेंटर बैक है, तीनों हेडर्स में अच्छे हैं, तो ये टॉप थ्री चॉइस होंगे। फोर्थ में जाऊंगा बुआनो सार के साथ, जो अब और ज़्यादा एडवांस पोजीशन में खेल रहे हैं। वैसे ही बायर्न म्यूनिख के सेकंड चॉइस राइट बैक है और ये अटैकिंग राइट बैक माने जाते हैं। अब ये एज अ राइट मिडफील्डर ही खेल रहे हैं, तो थोड़ी डिफेंसिव रिस्पॉन्सिबिलिटी कम हो गई है, तो यहाँ पे मोस्ट लाइकली चांसेस है गोल असिस्ट वगैरह कर सकते हैं। और पिछले मैच में कुछ कुछ कॉर्नर किक भी ले रहे थे, तो अभी के लिए ये मेरी टॉप फोर चॉइस रहने वाले हैं। अगर मेरे को यहाँ पे सेनेगल के चार डिफेंडर पिक करने हैं, जिसमें डियालो, सीसे, सार और कोयाटे मेरी फोर चॉइस रहेंगे। फिफ्थ आई थिंक मैं बाला टोरे के साथ जाऊंगा, जो एसी मिलान के लेफ्ट बैक है, यंगस्टर है, ठीक ठाक है ऑफेंसिव वाइज। एम बाय ने कुछ भी नहीं किया पिछले मैच में और अभी तक उतना ज़्यादा खास स्टेट भी नहीं है, ऑल्दो ये भी अच्छा कर सकते हैं, बट ये मेरी अभी के लिए लास्ट चॉइस रहने वाले हैं। चार पिक करने, इन चारों के साथ में जाऊंगा। पांच आपको पिक करने हैं, आप बाला टोरे को भी पिक कर सकते हैं।
अब इस टीम के जो दो बेस्ट प्लेयर हैं उनको मैं श्योरली पिक करूंगा। एक है साडियो माने, टेलिस्मैन लीडर कह लीजिए आप, इस सेनेगल कंट्री का बेस्ट प्लेयर है, लिवरपूल के लिए खेलते हैं, इनके बारे में बताने की जरूरत नहीं है। पिछले मैच में डाइंग मिनट में इन्होंने पेनाल्टी मारी, एक डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन होंगे। दूसरे हैं इड्रिसा गाना गुए, अगर आपने पिछला मैच देखा तो क्या बेहतरीन बंदे ने परफॉर्मेंस किया, पीएसजी के लिए खेलते हैं, पेरिस सेंट जर्मेन के लिए, विदाउट गोल असिस्ट इन्होंने 45 से 50 के बीच में फैंटेसी पॉइंट दिए थे पिछले मैच में। अब लगा लीजिए एक डिफेंडर भी नहीं है, ये एक मिडफील्डर होते हुए इन्होंने तीन चार चांस क्रिएट किए, तीन चार टैकल्स इंटरसेप्शन किए, एक दो ऑन टारगेट लिए, हर चीज़ इन्होंने की। और मैं एक बार मैंने देखा था बहुत क्लोज आए थे, बट टैप इन करना था, इन्होंने मिस कर दिया, नहीं तो इस मैच में इनका गोल भी होता। तो गुए एक डिफेंडर से भी ज़्यादा पॉइंट दे रहे हैं, अगर डिफेंडर की क्लीन शीट नहीं आती है तो इतने इतने ज़्यादा इंप्रेसिव प्लेयर हैं। तो गुए हो गए, साडियो माने हो गए, इन दोनों को भी मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। अब अगर आप फोर थ्री का कॉम्बिनेशन ले रहे हैं तो आपके पास एक और स्पॉट बचता है, वहाँ पे आपके पास दो चॉइस हैं, एक है डिया, दूसरे है केटा बाल्डे। दोनों ने पिछले मैच में इंप्रेसिव परफॉर्मेंस नहीं किया। हाँ, केटा बाल्डे कुछ कुछ फ्री किक वगैरह, पेनाल्टी नहीं सॉरी कॉर्नर किक वगैरह ले रहे थे, बट इनकी जो क्लब के लिए खेलते हैं कालियरी के लिए सीरिया में, वहाँ भी फॉर्म खराब है। पहले इंटर में खेलते थे, अच्छे प्लेयर वो करते थे, अभी रिसेंट फॉर्म भी अच्छी नहीं है। इनको तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, एक ग्रैंड लीग में ट्राई करना, बट आई थिंक मैं यहाँ पे डिया को पिक कर सकता हूँ, जो अभी रिसेंटली विलारियाल के लिए खेल रहे हैं, ललीगा में जो विलारियाल नाम का क्लब है, और ललीगा में इनकी रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छी है, वहाँ गोल मारे हैं, गोल स्कोरर है। बट दिक्कत यह है अगर एक और बार फ्लॉप होते हैं तो जल्दी सब्सिट्यूट हो जाएंगे, अब बहुत कम पॉइंट दिए सब्सिट्यूट हो सकते हैं ये और केटा दोनों। तो फिलहाल के लिए किसी एक के साथ जाना, मैं अभी के लिए बुलाडो डिया पे एक और बार रिस्क ले रहा हूँ, बट यहाँ पे बैकफायर भी कर सकता है। हो सकता है आपका अपोनेंट पांच डिफेंडर लिया है सेनेगल के और ये माने और गुए के साथ सात प्लेयर्स ले, ये लेके आए, और अगर डिया ने ज़्यादा पॉइंट नहीं दिया, गोल असिस्ट नहीं आया, तो हम वहाँ पे मैच हार भी सकते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग सेफ्टी रहेगी पांचों डिफेंडर पिक करना, बट अभी के लिए मैं हल्का सा रिस्क लेके चार डिफेंडर पिक करके बुया एक तरीके से डिया पे यहाँ पे पॉइंट लेने की सोच रहा हूँ। तो ये सेनेगल की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। I think must pick player मैं फिर से बता दूं तो मेरे अकॉर्डिंग सीसे, डियालो, सार और कुयाटे, ये चार, साथ में माने और गुए, ये छह प्लेयर मस्ट पिक है। सेवंथ आपका कॉल है, या तो फिफ्थ डिफेंडर ले जाइए या आप डिया के साथ जा सकते हैं। बाकी ये इनके पहले मैच के स्टेट हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4400 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं गिनी की। तो कीटा इनके गोलकीपर होंगे, इंपॉर्टेंट होंगे। I think Senegal attack करेगी तो ये अच्छे सेव्स कर सकते हैं, इनको रिकमेंड करूंगा। ये भी थ्री इन द बैक में खेलते हैं, बट मैं जो जो प्लेयर इनके डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है Dream11 में उनके बारे में बताऊं तो सौ हो गए, इसके अलावा कमारा हो गए और सीला हो गए, ये तीन प्लेयर आपको Dream11 में डिफेंस सेक्शन में मिलेंगे। बाकी केन हो गए और क्वांटे हो गए, ये दोनों मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड हैं। अभी के लिए आई थिंक अगर आप वहाँ से चार डिफेंडर ले आ रहे हैं तो एक आप यहाँ से भी ले आ सकते हैं, क्या भरोसा रैंडम क्लीन शीट गिनी की भी आ जाए। और मैं एक लो स्कोरिंग मैच एक्सपेक्ट कर रहा हूँ तो हम डिफेंडर ज़्यादा पिक कर सकते हैं, तो मे भी आप इनमें से एक को आप पिक कर सकते हैं। अब ये जो सीला है, पिछले मैच में इन्होंने गोल मारा और मैंने गोल देखा है लेफ्ट बैक पोजीशन से आए आगे को एडवांस एरियाज में रन बनाते बनाते ये सीधे डी में घुसे और इन्होंने अच्छी फिनिश की। तो मे बी ये एक अटैकिंग लेफ्ट बैक है, ऑल्दो इनके इतने स्टैट नहीं मिले, जो डिसेंट डिफेंसिव वर्क कर सकता है, तो डिसेंट चॉइस हो सकता है। बट अभी के लिए किसी के साथ जाना होगा, मेरी चॉइस रहेंगे कमारा। कमारा ने अच्छे खासे डिफेंसिव नंबर्स अभी तक प्रोड्यूस किए और ये अगर मैं गलत नहीं हूँ यंग बॉयज नाम के क्लब में खेलता है, जो स्विस लीग में खेलता है, अभी मैन यूनाइटेड से भी मैच हुआ था, वहाँ भी ये बहुत डिफेंसिव वर्क कर रहे थे, सौ ने भी ठीक ठाक किया है। तो मे बी आप सीला कमारा में किसी एक के साथ जा सकते हैं अगर आप इनको आपको इनका एक डिफेंडर पिक करना है, या आप चाहे सौ भी पिक कर सकते हैं। अब ये जो कॉन्टे और केन है, इन दोनों का वैसे ही क्लीन शीट पोटेंशियल कम हो जाता है मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड होने से। केन ने तो कुछ ज़्यादा खास किया भी नहीं, इग्नोर करते हैं, क्या भरोसा रैंडम गोल मार दे, ग्रैंड लीग में ट्राई करना। कॉन्टे के थोड़े मुझे डिफेंसिव नंबर ठीक ठाक लगे, तो मिडफील्ड सेक्शन में एक ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं, तो कंसीडर किए जा सकते हैं। अब ये जो कमारा नाम के प्लेयर है ना मिडफील्ड में, इन्होंने पिछले मैच में अच्छा किया था, बट पता नहीं क्यों इनके मैनेजर ने इनको टेक्टिकल चेंज किया, क्या किया फोर्टी मिनट में निकाल दिया। इस वजह से अभी के लिए मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, क्या भरोसा फिर से जल्दी निकाल दे, लेकिन इन्होंने ठीक ठाक किया था पिछले मैच में, ये आपको याद रखना है। अब इस टीम का जो सबसे नोन फेस है, सबसे बड़ा प्लेयर कह लीजिए, वो है नेबी केटा। नेबी केटा आप जानते होंगे लिवरपूल में खेलता है बंदा, विदाउट गोल असिस्ट आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है, एंड डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी करता है, ऑफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी करता है और रैंडम गोल्स असिस्ट भी कर सकता है। तो नेबी केटा मैं मस्ट पिक कह रहा हूँ। डीवारा ये प्लेयर खेलता है एएस रोमा में, ये भी एक टॉप लीग में खेलता है, जो इटालियन लीग में एएस रोमा क्लब खेलता है ये, बट इन्होंने अभी रिसेंटली उतने ज़्यादा डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन, डिफेंसिव पॉइंट नहीं दिए पिछले मैच में भी, पहले भी इनकी फॉर्म उतनी अच्छी नहीं चल रही, बट स्टिल आपको डिसेंट डिफेंसिव पॉइंट दे सकता है। नेबी केटा के बाद मेरी इनके मिडफील्ड में सेकंड चॉइस रहेंगे डी बारह। कमारा मैं इसलिए रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, क्या भरोसा जल्दी सब्स्टिट्यूट हो जाए। कैंटे, ये वो वाला कांटे नहीं है, दूसरा कांटे, इन्होंने पिछले मैच में असिस्ट दिया था, ठीक ठाक मुझे लगे। और बायो, ये प्लेयर अगर गोल असिस्ट नहीं आया तो, तो उतने पॉइंट नहीं देगा, बट ये फ्रेंच लीग में क्लेमट करके एक क्लब है, क्लेमट फोर्ट ऐसे करके क्लब का नाम है, वहाँ का टॉप स्कोरर है, फ्रेंच लीग में इन्होंने काफ़ी गोल्स मारे हैं, तो ये एक अच्छा प्रोलिफिक फिनिशर है। तो अभी के लिए अगर आप एक्सपेक्ट करें गिनी भी स्कोर कर सकती है, मे बी आप बायो को अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। ऑल्दो अगर इनका गोल असिस्ट नहीं आया, वो आपका जो पिक करा हुआ प्लेयर है वो मिस फायर भी कर सकता है, तो आपका लॉस भी हो सकता है। लेकिन मैं अभी के लिए हल्का सा रिस्क लेके यहाँ पे बायो को अपनी टीम में पिक करने वाला हूँ। आप इनके प्लेस में कांटे भी पिक कर सकते हैं और आई थिंक ये पेनल्टी टेकर भी हो सकते हैं इस टीम की, श्योर नहीं है बट हो सकते हैं। तो ये गिनी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में बता दी। आई थिंक यहाँ से की, दोनों कीटा मस्ट के मिडफील्ड वाले और डिफेंडर नहीं सॉरी जो गोलकीपर हैं, बाकी डिफेंस में आप कमारा सिला में किसी एक के साथ जा सकते हैं।
फॉरवर्ड में आप बायो कांटे में किसी एक के साथ जा सकते हैं, आप डाइवारा पिक कर सकते हैं। बाकी ये अभी तक के इनके स्टेट है पहले मैच के। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक वन नील नैरो या एक टू वन सेनेगल विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। ऑल्दो गिनी भी इनको हरा सकती है, बट फेवरेट्स ऑब्वियसली सेनेगल होने वाली है। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने गिनी के लिए, एक डिफेंडर उनके कमारा लिया और चारों डिफेंडर सेनेगल के लिए लिए। यहाँ गुए हैं माने और मैंने डिया पे पढ़ लिया है, यहाँ मैंने बायो पे भी पढ़ लिया है। आई थिंक ये टू वन स्कोर लाइन टाइप की टीम हो गई। लेकिन अगर आपको सेफ जाना है, डिया हटा के आप एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर पिक कर सकते हैं या याले कमारा हटा के इनका फिफ्थ डिफेंडर पिक कर सकते हैं आप सेनेगल का। उस केस में आप एक मिडफील्डर डाइवारा ऐड कर सकते हैं मिडफील्ड सेक्शन में। बाकी मैंने कीटा लिए और बायो लिए। सेफ कैप्टन माने, वाइस कैप्टनसी में बहुत बहुत अच्छे ऑप्शन है। अगर आप एक वन नील सेनेगल विक्ट्री के लिए जा रहे गुए हैं, डिफेंस में आपके पास कोयाटे, सार और ये डियालो तीनों है और बुलारो डिया भी है। तो फिलहाल अगर आपको लग रहा अपोनेंट मारेगा, बायो को या किनेबी केटा को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद Telegram Channel में मैं पोस्ट कर दूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।